दोस्तों, अगली बार हमसे कोई भी पूछे कि क्लाइमेट चेंज के एग्जाम्पल्स देना है तो ये सबसे बेस्ट एग्जाम्पल निकल के आ रहा है। ब्रिटिश कोलंबिया का एग्जाम्पल है जहाँ पे सैल्मन फिश जो है वो हीट वेव के कारण, जैसा कि आप देख भी सकते हो, उनके मसल्स जल चुके हैं and they are soon gonna die. बहुत सारे क्लाइमेटोलॉजिस्ट ने ये बताया है, बहुत सारे एनवायरमेंटलिस्ट ने बताया है कि ये सैल्मन फिश बहुत जल्द मर जाएंगे और साथ ही साथ पूरे Aquatic Ecosystem का यही हाल है और ये सब हो रहा है ड्यू टू क्लाइमेट चेंज। और 1 बिलियन शेलफिश ऑलरेडी ब्रिटिश कोलंबिया में मर चुकी हैं। तो ये एक बहुत ही ट्रेजिक वीडियो है हीट वेव का कनाडा में, जो आप एग्जाम्पल के तौर पे यूज़ कर सकते हो।